सबसे पहले सब्सक्राइब लाइक एंड प्रेस इकन बटन प्लीज दो शेयर वेल्कम तो आड चैनल देट इस बिंदाज एजुकेटर और बच्चो आपका बहुत बहुत स्वागत है एक ऐसे लेक्चर में जो की बहुत जादा स्कोरिंग होता है नीट के की फिजिक्स का एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही जादा कंसेप्शुल है बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है और ये टॉपिक जो है इसके साथ डील करने के लिए आपको बहुत जादा प्रेसेंस ओफ माइन चाहिए होती है ठीक है कई बार ये चैप्टर जो होता है हमें ब पर्मोमीटरी पढ़के आ रहे हैं जी एन नीट फिजिक्स लेक्चर सीरीज में तो बहुत अच्छी बात है उसी टॉपिक के जैसे हम ये टॉपिक भी रे उप्टिक्स भी ऐसे पैरलल उसको जोडने जा रहा है तो चलिए स्टाट करते हैं रे उप्टिक्स के बारे में र स्वे ये सबसे पहले सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्शन फ्रों क्लें सपैसर था उऔर आब कहपे ए ऊतने पहले स्पेसिकल प्लेंगए तो कि इस ऑर जो इस blir को सबढ़ने और बीस two-team का पेसिक का मोई हमारे मेन और तिल के उनके मोलिट सोंद फसके को बीदि बैट ने इून ends रिटी को ऱ्यों सब्सक्रेंग सृने दिर्ल फिलीज करेंगे इसे 10 फ्रीजह में बीस चीजह को नर फ्लीजन डिसको सव्ची Hem पर वोटर वगेरा में जब एक मीडियम से दुफरे में में लाइट जाती है तो बैंडिंग होती है वो सारी चीज़े डिसकस करने बाले है then we will discuss about lens, हम lens के बारे में discuss करेंगे, types of lens और उन lens के उपर application based होती है, कहां use करते है, कोन से lens का क्या function होता है, उसके उपर question based क्या आता है, NEET और JE में, वो सारी चीज़े discuss करेंगे, then we will discuss prism, prism separately भी discuss करने वाल है, prism में बहुत अच्छा topic है, उसके उपर भी questions जो भी directly पूछे जाते है, prism में हम discuss करने वाल है, defects of human eye, human eye के जो defect होते हैं, myopia, hypermetropia and all that, इनके उपर जो question based होंगे, ठीक है, वो सारी चीज़े हम discuss करने वाल है, then we will discuss optical instrument, जैसे की telescope, microscope and all, यह सारी चीज़े हम optical instrument में discuss करेंगे, तो चलिए, आज के lecture में जो हमारा main aim है, वो है आज के lecture में basics clear करने का, so let's start with some basic concepts, some basic concepts we are starting with, so the first one is ray, what is ray, ray is a straight line path, followed by light in a homogeneous mixture, देखे, as such light जो होती है, वो dual property शो करती है, ray nature and particle nature भी शो करती है, जो की more or less modern physics का part है, जो हम physics की, जो अलग से topic स्टार्ट करेंगे, modern physics वो भी बहुत जादा scoring है, उसमें हम वो सारी चीज़े discuss करेंगे, ठीक है, तो अभी के लिए हम सिर्फ इतना समझते हैं कि, ray is a straight line path, ray सिर्फ एक light का path है, ray is a path of light, ठीक है, actual में कोई ray ऐसे कोई line नहीं होती, this is the path of light, ठीक है, वो ray जो है, light का path है, followed by light, इन होमोजीनियस mixture, जो की होमोजीनियस mixture में हमें देखने को मिलता है, अगर हेटरोजीनियस mixture होगा, तो वो light होगी, जिग-जग चलेगी, क्योंकि वहाँ पर light का reflection होगा, वो हम बाद में discuss करने वाले हैं, तो जब भी हमारा कभी object इन्फिनिटी पर होता है, तो हम अज्यूम करते हैं कि वहाँ से जो light आती हो, parallel rays की form में आती है, ठीक है, parallel rays की form में आना, मतलब हर एक ray के बीच में equal distance है, parallel rays आ रही है, that means the object is very far away, और the image is very far away, उसके लिए हम parallel rays का use करते हैं, diverging rays means the rays are originating from one point and diverging in different different direction, these are called as diverging rays, तो diverging rays ऐसे भी थिखने में हो सकती है, ऐसी भी हो सकती है, तो जब ऐसी वाली ray होती है, उनको हम पीछे अगर extend कर दे, so we will come to know that they are also diverging or they are originating from the same source, then rays can be converging also, converging मतलब वो अलग-अलग points से आके, एक point पर आके focus कर रही है, एक point पर आके converge कर रही है, these are called as converging rays, ठीक है, और अगर diagram ऐसा भी हो, तो ये भी converge कर रही है, क्योंकि अगर इनको हम आगे extend करेंगे, they are coming, अगर अगर हम इनको आगे extend करेंगे, तो they seems to be converge at a point, and that's why they are also called as converging rays, ठीक है, now the second point is, what is object, हमने रह के बारे में पढ़ा, ray is a path of light, now we are studying about object, कि ये object क्या होता है, object is found by intersection of incident rays, जब भी, intersection of incident rays, incident rays मतलब, जब भी हमारी जो incident rays होती है, ये incident rays मानलो कही से originate होती है, incident rays are originated, तो माली जी ये incident rays है, जो originated होती है, और ये incident rays के intersection से जो बनता है, वो होता है हमारा object, और इसका मतलब हम ये बोलना चाहते है, कि object वो होता है, जहां से light rays originate होती है, simple सुदों में, हमारा object वो होता है, जहां से incident rays originate होती है, if object is real, incident rays are diverging, for example, अगर मैंने देखिए, diverging rays बनाई है, तो ये incident rays ये object से, अगर originate होगी diverging है, that means this object is real, this object is real, लेकिन अगर incident rays जो है, वो diverging होती है, अगर incident rays जो है, वो converging होती है, for example, light कुछ ऐसा, converging rays, तो ये light जहां से आ रही है, वो object जो है, वो object जो है, हमारा कैसा होगा, that will be a virtual object, वो हमारा जो object है, वो virtual होने वाला है, now we will discuss about image, image क्या होती है, image is formed by intersection of light rays, after interaction of optical rays, देखे, अगर rays जो है, मानली जी, अगर हम mirror की बात करें, तो incident rays जब जाती है, mirror पे टकरा के, अगर कहीं पे, then they will rejoin, after reflection और after reflection, जब light rays जो है, then they are, they form image, ठीके, तो वो image होती है, after interaction of optical rays, यानि कि optical rays जब interact करती है, तो वो image form करती है, image is real, if after interaction, light rays are converging, अगर, मानली जी, हमारे पास ये कोई plane mirror है, this is the plane mirror, और अगर light rays, जो है incident rays, मानली जी, ये incident rays आ रही है, and then they are converging, then they are converging after reflection, और convert होके, converge होके, अगर after reflection, अगर वो interaction के बाद जो meet करती है, ठीक है, they are converging, see, they are converging, they are converging, और converge करके, अगर meet करती है, then the image is real, तो image हमारी होती है, लेकिन अगर, अगर मानली जी, कोई ये spherical mirror था, this was the spherical mirror, और light rays आ रही है, this light rays are coming, that means incident rays, और reflect हो जाती है, वो reflect के diverge करती है, reflect के diverge होती है, ठीक है, reflect के diverge होती है, तो अगर reflect के बाद rays diverging है, तो इन से जो image बनेगी, that image will be our virtual image, आगे जाके, आपको अच्छे से समझ में आने वाला है, थोड़ी देर बाद जब हम discuss करेंगे, तो आपको बहुत जादा clear हो जाएगा, that what is real object, what is imaginary object, और virtual object, what is real image, and what is virtual image, तो यह सारी चीज़े, आपको आने वाले sections में clear हो जाएगे, अभी के लिए I am just giving you the basics, कि Rayoptics में जो terms आने वाली है, what does they mean, ठीक है, चलिए, now the fourth point is inverted or erect image, inverted या erect image कौन सी होती है, ठीक है, तो अगर मान लीजे हमारा object upright है, और उसकी image भी upright बनती है, that means the object is upright, and image is also upright, then that is called as erect image, तो अगर यह orientation ऐसे, horizontal वाला orientation है, object हमारा ऐसे है, और image भी हमारी ऐसी बनती है, same orientation में, then that image is called as erect image, लेकिन अगर, हमारा object जो था वो upright था, और image जो बनती है, that means opposite orientation, then that image is called as inverted, और similarly अगर horizontal में देखेंगे, तो अगर object ऐसे है, और image opposite बनती है, so that image is also inverted, so erect का मतलब क्या हूँआ, same orientation, और inverted का मतलब हूआ, opposite orientation, ठीक है, that is what mean by inverted and erect image, magnification is the ratio of size of image by the size of object, यानि कि हमारा जो image का size होगा, और जो object का size होगा, उसका ratio, that is called as magnification, और अगर magnification की value positive आती है, that means the object is, object is erect, sorry, that means the image is erect, and if magnification is negative, then image is inverted, और यह सारा sign convention के ओपर based है, तो अभी आदे वाली classes में, next coming classes में, we will also discuss the sign convention, then you will understand in a better way, that what is the meaning of this erect, and what is the meaning of inverted, and how the magnification is positive, how it is negative, तो sign convention, positive negative magnification कैसे आएगा, that also you will learn in later lectures, now one more concept, we have to deal here is laws of reflection, laws of reflection के basis में, एक बार थोटा सा देख लेता है, सिर्फ दो हमारे पास, दो हमारे पास point है, the first one is incident ray, reflected ray and normal, all lie in the same plane, and meet at the same point, देखिए, फर्रेक्राबल अगर हम plane mirror की बात करें, plane mirror पर reflection हो रहा है, तो आप देख रहे हैं, ये point, if I will name this point as point P, so it means, देखिए, अगर ये plane माननू मैं, this page, this page, this A4 size sheet, अगर मैं इसके plane में मानू, तो ये incident ray is, reflected ray and the normal, they'll all lie in the same plane, कोई भी plane के बाहर निकल के नहीं आ रहा, बाहर नहीं आ रहा है, अंदर नहीं जा रहा है, ठीक है, तो ये सारे के सारे A की plane में है, and they are all meeting up at same point, देखिए, ये देखिए, same point, यहापर normal, incident ray, reflected ray, all of them are meeting, ठीक है, अब देखिए, अगर हम spherical mirror की बात करें, spherical mirror की बात करेंगे, तो देखिए, यह हमारा जो principal axis है, this is our principal axis, और अगर हम इसको P, यानि यह pole मान लेते हैं, this is P, ठीक है, तो यह हमारा principal axis, हम इसको consider कर सकते, that this is normal at this point, principal axis, this is normal at this point, और इस normal के साथ, मान लीजी, देखिए, यह normal है, और normal and this incident ray and reflected ray, they all lie in same plane, now comes to the second point, now we come to the second point, second point is saying, that angle of incidence is equal to angle of reflection, angle of incidence क्या होता है, ध्यान से समझेगा, जो incident ray जो होती है, यानि कि आने वाली, this is our incident ray, which is coming, ठीक है, incident ray जो आई, आके उसने strike किया, और strike करने के बाद reflect होती है, ठीक है, और यह हमने जो normal बनाया, इसी point पर, तो होता क्या है, बच्चो, यह जो incident ray होती है, normal के साथ, अगर angle I बनाती है, that is called as angle of incidence, and reflected ray, normal के साथ, जो angle बनाती है, that is called as angle of reflection, तो होता क्या है, कि यह angle of incidence, and angle of reflection हमेशा सेम होता है, चाहे वो plane mirror हो, चाहे वो spherical mirror हो, दोनों cases में, angle of incidence and angle of reflection, is same, तो अगर आप देखिए, यह अगर normal के साथ, आने वाली incidence ray थी, उसने eye angle बनाया, तो reflect हो के reflect back, जो हो रही है, वो भी eye angle बना रही है, अगर हम spherical mirror की बात करें, तो जो incident ray थी, वो normal के साथ, eye angle बनाती है, तो reflect back होने के बात भी, वो normal के साथ, कितना angle बना के जाएगी, eye angle बना के जाएगी, so these are laws of reflection, so thanks for watching the video, I hope you like the video, please do subscribe our channel, like and share, and don't forget to comment, because your valuable feedback, matters a lot for us, so thank you for watching, and keep watching the next lectures in a series, I hope that you will be able to get 100% of it, and no questions will be out of it, I am telling you, this is our promise, thank you, thanks a lot.